हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं ten best open world game set in utopias. Number ten पर आता है सर्वाइविंग मार्स, जिसमें हम लोग मंगल ग्रह पर एक आदर्श समाज का निर्माण करते हैं। सर्वाइविंग मार्स एक ट्विस्ट के साथ सैंडबॉक्स सिटी बिल्डिंग गेम है। खिलाड़ी मंगल ग्रह की सतह पर अपना खुद का आदर्श शहर बसा सकते हैं, इसे बिल्कुल वैसा ही डिजाइन कर सकते हैं जैसा उन्हें सबसे अच्छा लगता है। यूटोपिया पहलू सरल है, क्योंकि खेल एक ऐसे समाज का प्रतिनिधित्व करता है जो तकनीकी रूप से इतना उन्नत है कि अंतरिक्ष में एक समाज का विचार प्राप्त करने योग्य और व्यवहारिक है। इसका एक हिस्सा होने के नाते वस्तुतः खिलाड़ी को वैज्ञानिक प्रगति की सुंदरता का एहसास होता है। नंबर नाइन पर आता है माइनक्राफ्ट, जिसमें हम लोग explore and build in this peaceful utopia. Utopia की अवधारणा से जुड़ा हुआ माइनक्राफ्ट एक आश्चर्यजनक गेम हो सकता है, लेकिन वास्तव में गेम की दुनिया इतनी स्वतंत्र और विशाल है कि इसे किसी अन्य चीज के रूप में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता है। यहाँ तक कि रात के राक्षसों को भी बंद किया जा सकता है, जिससे इस आदर्श समाज पर एक भी बड़ा दाग नहीं रह जाएगा। खिलाड़ी के पास कहीं भी जाने और कुछ भी कल्पना करने का विकल्प होता है, जिससे यह एक ऐसी दुनिया बन जाती है जो अन्वेषण और रचनात्मकता पर निर्भर करती है। नंबर एट पर आता है We Happy Few. We Happy Few utopia के आधार पर स्थापित सबसे अंधेरे खेलों में से एक है, लेकिन ये तब भी मायने रखता है अगर खिलाड़ी खेल के भीतर होने वाली भयावहता को नज़रअंदाज कर दें। यूटोपिया की अवधारणा इसके भीतर रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति पर जॉय नामक दवा पर निर्भर करती है, जो उनकी नसों को शांत करती है और उन्हें हर चीज का उज्ज्वल पक्ष दिखाती है। खिलाड़ी एक ऐसे चरित्र को नियंत्रित करते हैं जो इस समाज से बाहर निकलना चाहता है, इसलिए स्वप्नलोक लंबे समय तक नहीं रहता है। वी हैप्पी फ्यू एक उत्तरजीविता हॉरर गेम है जो खिलाड़ी को लगातार खुश और परिपूर्ण यूटोपिया में स्थापित करता है जब सब कुछ रह जाता है। नंबर सेवन पर आता है Ark Survival Evolved. Ark Survival Evolved आमतौर पर खिलाड़ियों के लिए एक मल्टीप्लेयर क्लासिक है, लेकिन खेल की कई दुनियाओं में दृश्यों की सुंदरता के साथ ये दिमाग झुकाने वाला हो सकता है क्योंकि उन्हें उन खतरों के साथ सामंजस्य बिठाना होगा जिनका वे सामना कर रहे हैं। नंबर सिक्स पर आता है Horizon Zero Dawn. Horizon Zero Dawn पृथ्वी के भविष्यवादी शांतिपूर्ण दिखने वाले संस्करण पर आधारित है। इसके बारे में सब कुछ अछूता और अद्भुत लगता है, दुनिया भर में बिखरे हुए प्राकृतिक दृश्यों से लेकर मानव जाति द्वारा अब और खेल के सेट होने के बीच के समय में की गई वैज्ञानिक प्रगति तक। जाहिर है ये केवल एक दिखावा है, क्योंकि जीवित रहने के लिए खिलाड़ियों को रोबोट से लड़ना होगा। होराइजन जीरो डॉन एक यूटोपिया में स्थापित है जहां शुरुआत में सब कुछ त्रुटिहीन लगता है, लेकिन जैसे जैसे खिलाड़ी अधिक खोज करते हैं, नीचे अंधेरा होता है। नंबर फाइव पर आता है No Man's Sky. No Man's Sky एक ऐसा गेम है जिसे लॉन्च के समय नापसंद किया गया था, लेकिन ये प्रशंसकों का पसंदीदा बन गया है। खिलाड़ियों द्वारा अब इस खेल को पसंद करने का एक कारण बड़ी दुनिया और विदेशी प्रजातियां हैं।
खेल में युद्ध है, लेकिन व्यापार और शांतिपूर्ण बातचीत अनुभव का एक बड़ा हिस्सा है। इसे सुंदर वनस्पतियों और जीवों के साथ जोड़ दें और नो मैन स्काई की दुनिया इससे बेहतर नहीं हो सकती। नो मैन स्काई एक आरामदायक खुली दुनिया का अस्तित्व का खेल है जो खिलाड़ियों को शांतिपूर्वक अंतरिक्ष यात्रा करने की अनुमति देता है। नंबर फोर पर आता है पोकेमोन स्कारलेट और वायलेट। पोकेमोन की दुनिया हमेशा से एक स्वप्नलोक रही है, लेकिन पोकेमोन स्कारलेट और वॉलेट में ये दुनिया अंततः खुली हो जाती है। ये वो सब कुछ है जो खिलाड़ियों को पोकेमोन के बारे में पसंद है, लेकिन बड़े पैमाने पर। फ्रेंचाइजी की विशिष्टता में युद्ध का विकल्प होता है, लेकिन खिलाड़ी दुनिया भर में घूम सकते हैं, प्राणियों को इकट्ठा कर सकते हैं और यथासंभव शांतिपूर्ण तरीके से खेल सकते हैं। यदि खिलाड़ी इसे अनुमति दे तो यह एक आरामदायक अनुभव हो सकता है। नंबर थ्री पर आता है the legend of Zelda Breath of the Wild. The Legend of Zelda Breath of the Wild एक ऐसा खेल है जो शुरू से ही प्रकृति और बाहरी दुनिया पर जोर देता है। ट्यूटोरियल क्षेत्र हरे भरे हरियाली से भरा है और लिंक अपना अधिकांश समय यहाँ खाना पकाने और दुनिया के साथ बातचीत करते हुए शांति से खोज करने में बिता सकता है। दुनिया शायद ही कभी खिलाड़ी को अपरिहार्य खतरे में डालती है, जिसका अर्थ है कि खेल को अंधेरा और खतरनाक नहीं बनना है। नंबर टू पर आता है एब्जू। एब्जू पूरी तरह से पानी के अंदर सेट किया गया एक गेम है जो यूटोपिया के लिए एक अजीब स्थान जैसा प्रतीत हो सकता है, लेकिन जब खिलाड़ी इतनी सुंदरता से घिरा होता है तो इसे कुछ और कहना मुश्किल है। खिलाड़ी पारिस्थितिकी तंत्र से घिरे महासागर का पता लगाते हैं और इसे नुकसान नहीं पहुंचा सकते, जिसका अर्थ है कि दुनिया हमेशा के लिए परिपूर्ण रहती है। बल्कि खिलाड़ी वास्तव में सोनार कोशिकाओं को सक्रिय करके दुनिया की मदद करते हैं, जो उन क्षेत्रों में जीवन बहाल करती हैं जहां वे पाए जाते हैं। और आखिर में नंबर वन पर आता है आउटर वाइल्ड्स। अंत में आउटर वाइल्ड्स यूटोपिया में स्थापित सबसे अच्छा open world game है। पहली नज़र में यह एक स्वप्नलोक की तरह प्रतीत नहीं हो सकता है, क्योंकि खेल जिस टाइम लूप पर केंद्रित है उसमें जगह तलाशते समय खिलाड़ी बहुत भयानक मौत मर सकते हैं। हालांकि खेल में दुनिया और समाज दूसरों के प्रति दयालु होने और समस्याओं का रचनात्मक समाधान खोजने पर आधारित हैं। खिलाड़ी अंतरिक्ष में घूम सकते हैं, मित्रतापूर्ण एलियंस के साथ बातचीत कर सकते हैं और रहस्यों को उजागर कर सकते हैं। ये वीडियो काल्पनिक है और विभिन्न स्रोतों से प्राप्त अफवाहों पर आधारित है। दर्शकों को सलाह दी जाती है कि वे जानकारी को थोड़ी सावधानी के साथ लें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया मेरे वीडियो को लाइक करें और इस प्रकार की और सामग्री के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।